इंडिया वर्सिस ऑस्टेलिया दूसरे टेस्ट में पहले दिन का खेल समाप्त होने पर भारत ने तीन विकेट पर 172 रन बनाए भारत और ऑस्टेलिया के बीच खेले जा रहे सीरीज का दूसरा टेस्ट मैच पर्त के ओड्स स्टेडियम में खेला जा रहा है दूसरे दिन भारत ने अपनी पहली पारी में 45 ओवर में तीन विकेट खोकर 114 रन बना लिये हैं कैप्टन कोहली 52 रन और रहाने 23 रन पर क्रीज पर मौझूद है विराट ने अपने टेस्ट करियर का बीसवा अर्धशतक पूरा किया उन्होंने अपने यह 50 रन पैंट कमीज की गेन पर चौका लगा कर पूरा किया इससे पहले तीन ओवर में ही मिशेल स्टार्क ने ओपनर मुरली विजे को शूनने पर बोल्ड किया इसके बाद लोकेश राहूल को दो रन पर जोश हैसलवुड ने बोल्ड करके पवेलियन का रास्ता दिखाया तीसरे नंबर पर चेतेश्वर पुजारा ने इसरे विकेट के लिए 74 रन जोड़े और 24 रन के नीजी स्कोर पर मिशेल स्टार्क के हातों अपना विकेट खोया इससे पहले आउस्ट्रेलिया ने अपनी पहली पारी में 326 रन बनाए इशान सर्मा ने मैच में 41 रन देकर 4 विकेट जबकी जस्प्रीद भूरा उम्रेश यादव हनुमान बिहारी ने दो-दो विकेट लिए भारत पहला टेस्ट 31 रन से जीत कर 4 मैचों की सीरीज में एक शुन्ने से बढ़त बनाए हुए है अगर भारत इसी तरह खेलती रही तो यह मैच भी भारत के हातों जीतना तै है धन्यवाद